व्रकॉटो मैं चाओं मवरी गूरू फ्रेंट्स, MBVS की कितनी सीटें इस बार एड होई हैं, NMC ने कितने कॉलेज़ को अप्रूव किया है और उसकी वज़े से आपके All India Quota और State Quota की कटाप पे क्या प्रावा पड़ेगा यह पूरा इस वीडियो में हम बात करेंगे, हलाकि एक वीडियो में ने बना के आपको बताया था पहले भी कि किस स्टेट में कितने कॉलेज़ इस बार 2023 में एड होंगे, कुछ नए कॉलेज़ भी एड हो सकते हैं, जिनकी प्रॉस्सिंग चल रही है, लेकिन जितने कॉलेज़ अभी तक एड हुए हैं, उनके हिसाब से आपक इडिया, खोटा के कट-off कितना रह सकता है, मैक्स डूमेग, यह हम बात करे ते इस वीडियो में, अगर टोटल मेटी मेडिकल कॉलेज़ इस बार है होने वाले हैं, जिसमें कि 30 मेडिकल कॉलेज़ एसे हैं जो गौर्मेंट के हैं, ठीक है, ठीक है, अगर अगर मेडिकल कॉ तो 1,07,000 से उपर सीटे इस बार हो गई है total, ठीक है, including government, private and deem, ठीक है, 3000 सीटे government के अगर आ रही है, तो उसका 15% सीटे सीधे और इंडिया कोटा में जाएगी, में सारहे 400 सीटे और इंडिया कोटा में जाएगी, यूपी के जो 13 medical college थे वो भी approved हो चुके है, तो total 30 colleges इस बार add हो गए है, ठीक है, अब इसकी वज़े से general के cut-off पे क्या परहा पड़ेगा, अगर हम बात करें तो general का cut-off कुछ ही इस तरह से रह सकता है, मिस लाज्ट तक, last round तक, actual में क्या होता है, friends की, जो नए colleges है, जो नए colleges इस बार open हो रहे हैं, उनमें बच्चे colleges की सीटे लेते तो हैं, लेकिन फिर वो उसमें रहते नहीं हैं, उसको ultimately वो छोड़ देते हैं, वो अपने state को prefer करते हैं, तो जिसकी वज़े से क्या होता है, कि mock-up हुआ या फिर last round तक, आपको थोड़ा कम rank पे सीटे मिल जाती हैं, तो कुछ इस तरह से category wise इस बार का cut-off रह सकता है, और जहां तक state की बात है, तो जिन state में काफी colleges add हो रहे हैं, जैसे तलंगाना हो, यहां पे काफी colleges add हो रहे हैं, और तलंगाना का merit वैसे भी लू जात सबस्याइब आपको रहे हैं, यहां की मेरिट भी होते हैं, यहां की मेरिट भी होते हैं, यहां की कट-off पे उतना ज्यादा प्रवववन नहीं पड़ीगा, क्योंकि आलड़ी UP की मेरिट बहुत हाई होती है, मैंने पहले ही बता दिया, कि 2-3 marks का gap हो सकता है, UP के cut-off में, क् तीन मार्क्स के अंदर हजार से उपर बच्चे आ जाते हैं इतनी तो सीटे भी नहीं रहती हैं तो इसलिए क्योंकि एक एक मार्क्स पर बहुत सरी बच्चे होते हैं इसलिए कट अपके उतरा प्रवह नहीं पड़ेगा हाँ यही अगर लो मेरिट स्टेट है लाइक आसाम में प्रवह पड़ेगा काफी पढ़ेगा ठीक है क्योंकि वहां की मैरेट उतनी हाई नहीं जाती है जेने स्टेट की मेरिट हाई जाती है काफी यह जाती है डैंस्टी काफी हाई होती है मीस की एक नमबर के बीज में 200-300-400 बच्चे आ जाते हैं यूपी हो गया बिहार हो गया राजस्थान होगया यह डैली होगया, इन सभ स्थेट में बहुत जादा फ़asmra में पड़ता है, अगर दस बाई दाल तो तो कोई फ़रक नहीं पड़ता है, जादा फ़रक नहीं पड़ता है कि सफिशल पाँ सी दस नंबर का tough come नहीं होता है ऐसा आपको telangara में दिख सकता है आंधरा में दिख सकता है या फिर awesome में दिख सकता है कि 15 marks का difference हो गया लेकिन यहाँ पर आपको इतना difference देखने को नहीं मिलेगा चाहे वो जितने colleges add होए depend upon कि state किस state में कितने colleges add हो रहे हैं और उस state की merit कैसे जाती है उस state की rank density कैसी है I hope कि यह वीडियो आपको अच्छा लगाओ